सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों। तो दोस्तों आपका Axis Bank का debit card खो चुका है और उनको आप ब्लॉक करना चाहते हो और उसके बाद एक न्यू कार्ड मंगवाना चाहते हो, न्यू ATM debit card मंगवाना चाहते हो तो कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको Axis Bank की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, एम पिन डाल देना है तो सीधा इस पोर्टल पर आ जाओगे। ऊपर सर्च वाला जो आइकॉन है यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखो कुछ इस तरह से लिखना है, debit card block and replace, ये वर्ड आपको लिखना है सीधा सर्च में। तो सीधा दोस्तों आप इस पोर्टल पर आ जाओगे। अभी क्या करना है, अभी यहाँ पर आप पिन भी सेट कर सकते हो और दूसरा ऑप्शन है block and replace card, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो तो आप इस पोर्टल पर आ जाओगे, आपका debit card है वो यहाँ पर शो होगा। तो अभी क्या करना है, ब्लॉक करना है, अपग्रेड भी आप कर सकते हो, हमें ब्लॉक करना है तो हम ब्लॉक वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका कार्ड है यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करना है तो कार्ड है वो ब्लॉक हो जाएगा। अभी एक न्यू कार्ड चाहिए तो अभी गेट अ न्यू कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करते ही आपको बहुत सारे कार्ड्स है वो यहाँ पर शो होंगे। तो कौन सा कार्ड आप अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पर देख लेना है। तो यहाँ पर प्राइजेस भी लिखी है कार्ड पे कि एनुअल इसका कितना चार्जेस है। तो दोस्तों अगर आप ज़ीरो चार्जेस वाला कार्ड अगर अप्लाई करना चाहते हो तो नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पर देखो ये लिबर्टी debit card है, ये बेस्ट कार्ड है, कोई भी चार्जेस नहीं है। एटीएम चिप कार्ड भी है लेकिन उसमें कोई बेनिफिट्स नहीं है। तो लिबर्टी debit card वाला जो ऑप्शन है ये आपको चूज़ कर लेना है। एनुअली फ़ी इसका ज़ीरो है, ठीक है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, अप्लाई करना है। तो अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो debit card है वो अप्लाई हो रहा है दोस्तों। अभी ये कंफर्म के लिए पूछ रहा है तो आपको डिटेल्स देख लेना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और नीचे कंफर्म कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखो एसएमएस भी आ चुका है मुझे कार्ड का और यहाँ पर रिक्वेस्ट सक्सेस भी आ चुका है। इसका मतलब दोस्तों कार्ड है वो हमारा अप्लाई हो चुका है। ऊपर लिखा हुआ है debit card with with be activated in seven working days. तो सेवन वर्किंग डेज में कार्ड है वो एक्टिवेट हो जाएगा और घर पर भी दोस्तों अब आपको बाय पोस्ट है वो न्यू कार्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो रिक्वेस्ट है वो हो चुका है debit card का। तो इस तरह से आप अपने debit card को अप्लाई कर सकते हो और अपने पुराने debit card को ब्लॉक कर सकते हो दोस्तों।